हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एजूकिसनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ट्रीटमेंट ओफ एनेमिया के बारे में मतलब कि जब हमारे बॉड़ी के अंदर खुन की कमी हो जाती है फिर ब्लड टेस्ट करवाने पर पता चलता है कि HB भी काफी कम है, RBC भी काफी कम हो गया तो वो कंडिशन को हम कहते हैं एनेमिया तो ये एनेमिया की जो कंडिशन होती है उसको हम किस तरह से ट्रीट करेंगे और कौनसे अलग-अलग मेडिशन सवगेरा यूज किया जाते है एनेमिया की इलाज के अंदर वो हम जानेंगे डीटेल में तो अगर आपके पास एंडरोड फॉन है तो एंडरोड आप डाउनलोड करें आईफ़न यूजर अप स्टोर से डाउनलोड करें लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले समझ जियते हैं कि एनेमिया का है तो एनेमिया की जो डैफिनिशन हम कहें तो एनेमिया मतलब की low number of red blood cell कि आपके बॉड़ी के अंदर आर्बीसी जो हे वो कम हो जाते कि जिसको हम कहते है red blood cell और आर्बीसी की मातरा कम होने के कारण जो redness जो हे वो कम हो जाते है आपके body के अंदर काफी फीकापन देखने को मिलता है तो यहाँ पे देखो दो हथेलिया है कि यह है नमबर 1 और यह है नमबर 2 तो यह जो हाथ है वो कहेंगे हम एनेमिक है because यहाँ पे आप देखो काफी फीकापन देखने को मिल रहा है यह वाले यह वाले हाथ के अंदर जबकि यहाँ पे आप देखो तो normal because यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है redness काफी अच्छी redness है हाथ के अंदर बले age हो चुकी है कि wrinkles वगेर आपको देखने को मिल सकते है यहाँ पे हाथ के उपर but फिर भी proper redness है normal hand कहे सकते है जबकि एनेमिय के पेशन के अंदर आप देखो redness जो है वो गायब है no redness जबकि वहाँ पे थोड़ा yellow skin देखने को मिलती है because खोन की जो है वो काफी कमी है तो जब routine में हम blood test करवाते हैं तो उसके अंदर जब hemoglobin कम आता है कि low HB या फिर जो hematocrit हम कहते है उसके भी मातरा कम है तो ऐसे condition को हम define करते है as anemia and having anemia can make you feel tired and weak मतलब कि anemia है आपको तो क्या होता है कि काफी थकान सा मैसूस होता है कमजोरी लगती है सरीर के अंदर और जो fatigue जो हम कहते है ऐसा आपके body के अंदर देखने को मिलता है कि थोड़ा सा भी काम करने पर आपको जो थकान हो जाती है कमजोरी जैसा फिल होता है तो ये condition बनती है ऐनेमिया और जिन लोगों को ये problem होता है उनको हम कहते है ऐनेमिक पेसंट कि ऐनेमिक पेसंट के अंदर आप उसके body को observe करो कि तो फीकापन देखने को मिलेगा कि there is no redness on body जबकि यहाँ पे proper redness देखने को मिलेगे कि जब आपके body के अंदर RBC भी अच्छे मातरा में है हेमोगलोबिन भी अच्छा है because हेमोगलोबिन जो है वो red color का pigment है कि जो हमारे blood के अंदर present है उसी के करन blood का जो color है वो लाल होता है तो blood जो अब कम हो जाता है मनलब कि HB down हो जाता है तो जो redness जो है वो आपके चैरे पर से या फिर आपके body पर से गायब हो जाती है और ऐसे patients कॉम कहते हैं एनेमिक patient तो जब normally भी जब sign and symptoms पर से जो observe करे हाँ physical examination से तो पहले ही यह फिकाफन देख लेको मिलता है और फिर उसका confirmation के लिए जो है वो blood test हम करते हैं और blood test से जो है वो confirm पता चल जाता है एनेमिया के बारे में तो अब आपके mind में एक और question होगा कि hemoglobin क्या है तो hemoglobin की जो एक red color का pigment है कि जो हमारे blood के अंदर present होता है और ये blood के अंदर भी रहे ये जो red blood cell होता है उसके पास रहता है ये hemoglobin की जो RBC आप देख रहे है तो यही RBC के अंदर present होते है ये hemoglobin के molecules और hemoglobin क्या करता है oxygen जो हम लेते हैं उसको carry करने का काम करता है और साथो साथ इसके पास present होता है ये iron, FEB वहाँ पर present होता है तो वो भी help करता है hemoglobin के function में red blood cells के function में तो जब आपके body के अंदर RBC समझो की काम हो जाते है कि body के अंदर RBC destroy हो गए है बहुत सारे तो भी hemoglobin जो है वो automatically down हो सकता है उसी तरह से समझो की iron की deficiency है body के अंदर तो भी ये RBC के जो functioning होते है उसके उपर असर पढ़ सकता है hemoglobin के functions के उपर असर पढ़ सकता है फिर समझे कि hemoglobin कम है तो भी directly वो आपके RBC वगेरा के उपर असर करेगा तो जब blood test किया जाता है तो उस वक्त low rate blood cell count से confirm पता चलता है about the anemia तो अब जानते है आगे hemoglobin का normal level तो जनम से लेकर जब puberty होती है तब तक का यहाँ पर आप data देख सकते है ये वाले chart के अंदर की जनम के दोरान normal hemoglobin level होता है 14 से लेकर 20 gram पर deciliter के अंदर तो कई बार आप routine words में कई बार सुनते है कि hemoglobin जो है वो मेरा 14 है कोई कहता है मेरा hemoglobin 12 है कोई कहता है मेरा सिर्फ 8 हो चुका है तो 8, 12, 14 मतलब की ये पीछे unit होता है उसका gram पर deciliter और समझे कि आपका Hb 14 से 20 है तो सबसे बेस्ट और वो सिर्फ birth के दोरान होता है फिर 0.5 से लेकर 1 year की जो age में ये Hb की value होती है 11 से लेकर 13 1 से 4 साल के अंदर वो हो जाता है वो भी 11 to 13 फिर पूबर्टी के दोरान 4 year से आगे जो पूबर्टी का जो period स्टार्ट होता है उस वक्त भी 11 to 13 फिर जो पूबर्टी के बाद females के अंदर ये value होनी चाहिए 12 से 16 और male के अंदर होनी चाहिए वो value 14 से 18 जो आपकी है normal Hb की value Hb के साथ कई बार blood test के अंदर MCV के भी data होते है तो MCV की जो data है birth के दोरान 100 से 130 होता है फिर 70 to 85 और poverty के अंदर 80 to 100 होना चाहिए male and female के अंदर ये भी एक chart बनता है कि normal level जो है वो आपने सीख लिया बट enemy काप कहेंगे कि जब Hb जो है वो 10 से 12 हो रहा है women's के अंदर तो वो mild enemy हम कहेंगे फिर 10 से 13 है पुरुसों के अंदर तो वो भी mild कहा जाएगा moderate enemy तो वो 8 से 10 के बीच में है कि 8 से 10 के बीच में कि चाहे वो male है या फिर female दोनों के अंदर 8 से 10 gram पर dl के बीच में dl मतलब कि deciliter तो भी वो moderate कहेंगे but severe enemy तब कहा जाएगा कि जब 8 या भी उससे भी कम हो चुका है आपका hemoglobin तो उस वक patient को जो है वो proper treatment देने की जरूरत है कि जब चाहे उसका mild है moderate है या फिर severe तो proper उसका ilaj करना जो है वो जरूरी है समझते हैं उसके symptoms तो जब किसी को anemia होता है तो कौन से symptoms develop होते है तो यहाँ पर हम highlight करता जाता हूँ मैं तो एक तो fatigue कि आपको थकान काफी मैसेस होती है कमजोरी कि जैसे phone के battery जो है वो काफी कम हो जाती है तो phone किस तरह से काम करता है उसका functioning जो है वो proper नहीं होता और जैसे यी battery completely खतम हो जाती है phone जो है वो बंद हो जाता है उसी तरह से हमारे body के अंदर भी ये weakness रहेगी कमजोरी रहेगी कि जब HP काफी कम है एनेमिया की condition है आपको उसके करण headache रहेगा सरदत भी रहेगा skin जो है वो yellow वी सो जाती कि जो हमने first slide में ही देखा आपके heartbeats irregular रहे सकते है chest के अंदर आपको pain होगा cold hand जैसी condition होगी insomnia मनलब के रात को late तक आपको नेंद नहीं आएगी leg के अंदर cramps रहेंगे dizziness जैसा feel होगा आपको उबासी आएगी नेंद आएगी जैसा कई बार feel होता है या फिर आप जो है वो confusion भी रहता है कई बार ये confusions भी देखने को मिलते है तो अलग-अलग आप देखो तो central nervous system पे fatigue, dizziness fainting मनलब के कई बार जो है वो person को के अंदर fainting मनलब की चक्कर आ जाना और उसके बाद कई बार unconscious condition भी हो जाते हैं जो हम कहते हैं person जो हो बयबान हो जाते है फिर blood vessels जो है वहाँ पे आप देखो तो blood pressure low हो सकता है उसके करण hearts के अंदर palpitations देखने को मिलेगे heartbeat increase हो सकते है या फिर जो है वो irregular हो सकते है chest pain होना angina, factories heart attack भी आ सकता है कि जब आपका HB काफी कम है because HB कम है, RBC कम है तो hemoglobin की oxygen carrying capacity कम हो जाएगी और oxygen आपके body को कम मिलेगा तो भी problem होकर उसमें heart को जब oxygen मिलना कम हो जाता है तो बहुत सारे complications होते है spleen जो है enlarge हो सकती है intestine में हम देखे तो change the stool color, stool का color change हो जाता है muscles जो है वो weak हो जाते है respiratory system पे हम देखे तो breathing आपके काफी sort हो जाते है skin तो paleness, coldness and yellow wing ice के उपर yellow wing आपको देखने को मिलती है तो ऐसे symptoms देखने को मिलती है कि जब आपको severe enemy conditions develop होते है because starting में तो mild होता है mild से moderate हो जाता है और फिर moderate से फिर वो severe हो जाते है तो starting के stage में ही उसका illaj होना जरूरी है तो तुरंत आपको ऐसे कोई symptoms होते थे एक बार आपका blood test जरूर से करवा लेना चाहिए और उसमें यह जो chart के according to हमने देखे वो values खास चेक करवा लो आप कि complete blood count आप करवा लो तो उससे आपको पता चल जाएगा आपके blood cells का completely count किया जाता है अच्छे से and समझे कि अनेमिया है तो अनेमिया के अंदर हमें पता है कि Hb जो की value पर से अनेमिया की condition जो वो determine होती है और उसके अलग-अलग हम type भी decide कर सकते हैं कि Hb के basis के उपर कि एक तो normal level तो के compare में mild moderate and severe यह तीन अलग-अलग condition जो है वो हम characterize कर सकते है based on the value of hemoglobin अब हमें अब से यह सब तो पता चल गया अब जानना जरूरी के reasons क्या कि कौन से reason से एनेमिया होता है तो उसके basis पे हम treatment कर सकते हैं तो सबसे पहले कि समझे कि किसी को iron deficiency के करण हुआ है एनेमिया तो उसको iron के supplements देना जरूरी है किसी को vitamins के deficiency से होता है तो specially vitamin B12 के deficiency से आपको एनेमिया हो सकता है फिर inflammation कि समझे कि आपके body के अंदर सुजन है तो सुजन के कारण भी एनेमिया हो सकता है और plastic एनेमिया एनेमिया is associated with the bone marrow disease कि कई बार bone marrow के अंदर आपको कोई problem है तो हम तो हमें तो पता है कि bone marrow production हाऊ से blood cells के लिए तो bone marrow ही अच्छे इसे काम नहीं कर रहा हो तो सामने आपके red blood cell भी अच्छे से develop नहीं होगे वहाँ पे और जिसके करण खून की कमी होगी फिर hemolytic एनेमिया के condition है sickle cell एनेमिया तो यह सभी condition से आपको एनेमिया हो सकता है vitamin B9 की जिसको folate हम कहते है folic acid भी कहते है तो उसकी deficiency से भी आपको एनेमिया हो सकता है तो इसलिए देखो medications के अंदर यह 3 खास रहते है एक iron रहता है vitamin B12 रहता है and folate को as a folic acid उसके अंदर एड किया होते है तो iron folic acid plus vitamin B12 के जो tablet से वो usually patients को दिये जाते हैं फिर decreased blood cell production blood loss हो जाए कोई accidentally तो भी आनेमिया हो सकता है and red blood cell का destruction होना मिलाब कि आपके RBC जो है वो break हो रहा है उनका destruction हो रहा है किसी तरह से वो damage हो रहा है तो भी आपके body के अंदर खून की कमी होगी HB कम हो जाएगा तो उसके prevention के लिए जरूरी है कि proper आप ऐसे food ले कि जिसके अंदर iron जो है वो काफी अच्छे मातरा में कि जिसको हिंदी में हम लोह तत्व कहते हैं तो ऐसा खाना लीजे कि जिसके अंदर लोह तत्व अच्छे मातरा में होता है तो यहाँ पर आप देख सकते कि आप spinach खा सकते हैं फिर Brussels sprouts खा सकते हैं फिर bok choy ले सकते हैं कॉलाट ग्रीन ले सकते हैं फिर pumpkin seed ले सकते हैं और इंडिया के अंदर usually जो हम खास कर लेते हैं तो tomatoes वगेरा, broccoli ले सकते हैं green peas आप खा सकते हैं green beans वगेरा होते हैं तो यह सब आप जो है वो ले सकते हैं कि जो iron rich fruit कहे जाते हैं folate की जो nutrient है कि जो हमें synthetic form है folic acid का vitamin B12 जैसे foods के अंदर होते हैं जैसे specially यह जो green leafy vegetables होते हैं जितने भी उसमें B12 भी मिल जाता है फिर जो cereals होते है soy products होते हैं उसमें भी हमें B12 मिल जाता है dairy products के अंदर होता है meat के अंदर और vitamin C तो ऐसे food के जो उसके अंदर vitamin C हमें अच्छा मिल जाते हैं जो औरेंज जीस है, lemon है तो वो भी आप ले सकते हैं कि जिससे vitamin C अच्छे से मिले आमला भी खा सकते हैं अब बात करते हैं proper medications की तो medications के अंदर usually जो है वो daily one tablet लेने होता है daily one तो usually आपको समझें कि ये वाला prescribe किया हुआ है तो इसके ये जो 10 tablet है तो daily आपको सिर्फ एक ही tablet जो है वो ये खानी होती है कि जिसके अंदर methyl cobalemine होता है pyridoxin hydrochloride होता है and folic acid तो methyl cobalemine मतलब कि vitamin B12 उसके अंदर present है vitamin B6 भी present है और vitamin B9 तो ये हो गई कि जिसकी deficiencies से आपको या अनेमिया होता है तो ये क्या और हो जाएगा उसी तरह से देखो folic acid with iron के tablet तो ये भी prescribe किया जाता है और usually patient जो है वो ये medicines जो है वो दिन में एक ही बार खाता है कि possible होता है उसको वो morning में ले सकता है या फिर वो night में तो डेली एक ही tablet लेने होता है कि जब तक आपकी खुण की कमी जो है वो पूरी ना हो उसी तरह से देखो government भी उसके campaigns चलाती है कि school के अंदर भी आपको पता होगा कि ये जो बच्चों को जो blue colors के जो pills थे वो दिये जाते है कि iron and folic acid के जो tablets होते है कि weekly ये dose दिया जाता है schools के अंदर usually कि weekly iron and folic acid supplementation WIFS in India since year 2000 कि 2000 के साल से national health mission या फिर national ruler health mission जो हम कहते है NRHM तो उसके अंतरगत ये अलग-अलग programs चलते है और iron folic acid के जो supplements जो है वो school के अंदर बच्चों को दिये जाते है तो हर हबते निली गोली लेकर हम बने चूस्त से सूस्त तो ये campaign चलाती है तो इस तरह से आप देख सकते है iron folic acid के tablets आते है और ये type की tablets available होते है कि जो government of India ये campaign चलाती है तो ये इस तरह से blue color की ये गोली होती है कि जो directly पानी के साथ ही आपको लेनी होती है तो अब जानते हैं कुछ इसी के बारे में के branding of IFA tablet as a blue WIFS कि जो W for weekly I for iron F for folic acid and S for supplementation कि जिसका full form होता है WIFS कि जो हमारी भारत सरकार जो है वो ये campaign चलाती है और ये tablet जो है वो school और अंगनवाडी के साथ जो हमारे प्रात्मी कारों के कैंदर है community health centers वगेरा है वहाँ पे भी मिल जाते है and blue color WIFS IFA to identify from other different type of IFA tablets कि IFA के तो बहुत सारे अलग-अलग brands होते हैं बट ये जो सरकार जो campaign चलाती है उसकी अलग से एक image तयार हो और उसको आप identify कर सके आसानी से इसलिए उसका color जो है वो blue color रखा हुआ आप देख सकते हैं फिर हम brands देखते हैं कि समझो कि anemia हुआ है तो दुसरे और कौन से medications दिये जाते हैं कि समझो कि normal iron folic acid से भी ठीक नहीं हो रहा है तो दुसरे भी कुछ options होते हैं कि जैसे कि folic acid के directly plain tablets के कुछ लोग उसकरते हैं कि जैसके अंदर सिर्फ folic acid रहता है और usually 5 mg strength में रहता है और यह जो है वो patient Delhi 1 एक लेते हैं Delhi 1 tablet एक से ज्यादा tablet नहीं लेने होते हैं because 5 mg per day enough रहता है उसी तरह से जो ferrous sulfate के आते हैं ferrous gluconate के tablet या फिर ferrous के जो dietary supplement है वो भी सिर्फ एक tablet Delhi 1 यह आप एक condition यह होते हैं कि समझे कि आप folic acid ले रहे तो फिर ferrous sulfate लेनी की जरूरत नहीं है और ferrous sulfate ले रहे है तो folic acid की जरूरत नहीं रहती फिर ferrous gluconate ले रहे तो भी दूसरे medications की जरूरत नहीं है या फिर यह सभी आप योज नहीं कर रहे हैं यूनिट रहते हैं उसके, या फिर कई बार उसको 2K लिखा जाता है, 2K पर ML, 2K यूनिट पर ML, तो इंजेक्शन स्पेशली हॉस्पिटल यूस के रहते हैं, और यहाँ पे उसके प्रेफिल सिरिंज भी अवेलेबल होते हैं, जो 3000 इंटरनेशनल यूनिट के अंदर है, तो य कि जो severe एनेमिक पेशन्ट होते हैं, कि जिसका Hb8 या उससे भी कम है, या फिर Hb5 हो चुका है, 6 हो चुका है, ऐसे कंडिशन में इंजेक्शन होस्पिरलाइस पेशन्स को दिये जाते हैं, फिर जो समझे कि आपका एनेमिया माल्ड है, या फिर moderate एनेमिया कंडिशन से, तो ऐसे कंडिशन के अंदर, ये सीरप से आसानी से क्योर हो जाता है, कि पारिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, विटामिन B6, ओक्जिमेथोलोन, या फिर मल्टी विटामिन विथ आयन, तो पारिडॉक्सिन के इंजेक्शन का इबार दिये जाते हैं, mild to moderate के अंदर, बट वो जरुरत पढ़ने तब भी, वरना आसानी से ये मल्टी विटामिन के जो टैबलेट होते हैं, या फिर आयन कंटेनिंग जो मल्टी विटामिन सीरप से होते हैं, उससे आसानी से आपका एनेमिक कंडिशन जो है, वो ट्रीट हो जाता है, फिर दूसरा हम एक option है कि जो hospitalized patient होते ह कि HB समझें के काफी कम है, कि less than 5 है चुका है, less than 6 है, less than 7, less than 8, इतना कम HB हो जाग है कि 5, 6, 7, 8 या उससे भी कम HB है, तो उस वक्त आपके पास option रहता है, ये आयन डेक्स्रान के injections का, कि जो अब तक हमने डिसक्स के क्यों जूसरी सिरली सीराफ फॉर्म में अविलेबल थी, कुछ टैबलेट्स वह गेरा थी, तो टैबलेट्स सीराप से ठीक नहीं हो रहा है, तो फिर आपके पास option रहता है ये injections का, तो ये injections usually hospitalized patient को दिया जाता है as a iron replacement therapy कि proper ions जो है उसके body के अंदर ion जो है वो introduced किया जाता है और ये जो है वो proper healthcare providers के super reason के अंदर में ही hospital की use के लिए होता है फिर आगे समझते है medicines के समझे कि anemia होने का reason जो है वो आपका कोई cancer है और उसमें भी ये जो multiple myeloma की जो हम बात करते हैं कि this medication is used if the anemia occurs due to the multiple myeloma type of cancer तो ये वाला medication जो आप देख सकते हैं कि जो cipla बनाती है lenalidomide के जो capsules आते हैं 10 mg के strength के अंदर तो कई बार क्या होता कि ये जो multiple myeloma होते हैं कि एक type का cancer है तो उस वक्त आपका Hb कम हो जाता है तो उस वक्त lenalidomide के ये tablets जो है वो prescribe किये जाते हैं और lenalidomide क्या करता है आपकी immune system के उपर specially असर करता है and it promotes the immune response to help slow a tumor growth ये medication क्या करेगी कोई anti-cancer medication नहीं है but ये medication क्या करेगी आपके immune response ये से generate करेगी कि जिससे tumor की जो growth है वो हो जाएगे काफे slow जो slow growth हो जाएगे जिसके करण आगे जो है वो आप दूसरे medication से treat कर सकते है cancer को कि जो anti-cancer दवाईया होती है और उस वक्त एनेमिया हो तो एनेमिया की conditions भी आसानी से आप treat कर सकते है कि जब किसी को cancer होता है lenalidomide के जो tablets आते है used to treat the multiple myolema born marrow का एक cancer कहा जाता है उसको either in combination with other medications और after stem cell transplant कि जो stem cell transplant किया जाता है तो उसके medications या फिर जो simple directly भी ये without any combination भी use किया जाता है कि जब आपको खुनकी कमी हो जाती है आपके अंदर cancer के कारण तो ये था हमारा special video lecture about the enemy थैंक्यू for watching जोइन कर सकते है whatsapp group ये वाला whatsapp helpline number है pharma rocks का जोइन कर सकते है study material के लिए test series and video lecture के लिए pharma rocks के app के अंदर तो android user android app download करेंगे iphone user app store से link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best